हेलो नमस्ते, I am Deepali Goyal, स्वागत करती हूँ आप सभी का टारगेट गुरुकुल पर। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं हमारे एडमिशन के लिए, यानी कि अच्छे से अच्छा कॉलेज पाने के लिए हम लोग जी जान लगाकर मेहनत करना चाहते हैं और कर भी रहे हैं। जो अपने फ्यूचर को सिक्योर करना चाहते हैं वो I know in question series को अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो ले आई हूँ आप लोगों के साथ मैं एक और नई क्वेश्चन सीरीज को, जिसमें हम अपने पुराने चलते हुए क्वेश्चंस को आगे बढ़ाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों में शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा आप लोग डाउट्स के लिए INSTAGRAM पे जुड़ सकते हैं और आप लोग किसी भी पीडीएफ के लिए Telegram पे जुड़ सकते हैं। INSTAGRAM और Telegram पे आईडी है टारगेट गुरुकुल के नाम से। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, हम लोगों ने काफी क्वेश्चंस कर लिए थे, लास्ट क्वेश्चन हमने यहाँ पर छोड़ा था। आ जाइए, देखिए क्वेश्चन नंबर 87 हमें दिख रहा है, क्या है देखिए, minute to minute regulation of calcium plus plus यानी calcium plus two in adult human is done by. वयस्क मानव में कैल्शियम आयन का प्रति मुहूर्त विनिमय किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए आपको याद रखना है, देखो हमारी बॉडी में ना कैल्शियम का काम, कैल्शियम को रेगुलेट करने का काम, कैल्शियम ज़्यादा हो जाए तो उसको हड्डियों में ले जाता है, कम हो जाए तो हड्डियों से ले आता है रक्त के अंदर। ये कार्य करता कौन है? ये कार्य करती है पैराथायरॉयड ग्रंथि। कौन करती है? पैराथायरॉयड ग्रंथि, ठीक है। और पैराथायरॉयड ग्रंथि से कौन से हार्मोन निकलते हैं? तो उससे निकलता है पैराथॉर्मोन और कैल्सिटोनिन। लेकिन यहां पर आंसर क्या जाएगा स्टूडेंट्स, तो आप लोगों को आंसर रखना है, आंसर यहां पर जाएगा पैराथायरॉयड, ठीक है, पैरा पैराथॉर्मोन। इसी को पैराथायरोक्सिन भी बोलते हैं क्योंकि पैराथायरॉयड ग्रंथि से निकलती है। इसको पीटीएच हार्मोन भी कहते हैं। ये हार्मोन क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर कैल्शियम को मेंटेन रखता है। अब पैराथायरॉयड ग्रंथि कहाँ पे होती है, तो हमारे गले के में होती है थायराइड ग्रंथि, कुछ इस प्रकार की। पीछे की तरफ, थायराइड ग्रंथि के पीछे की तरफ यहाँ पर चार होती है पैराथायरॉयड ग्रंथि, चार लड्डू जैसे लगे हुए होते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 88, देख लीजिए क्या है। The carrying capacity of a population is determined by its, जनसंख्या की वहन क्षमता का निर्धारण किससे होता है? हमें कैसे पता लगेगा कि भाई हमारा जो जगह है वहां पर कितनी जनसंख्या रह सकती है? तो वो हमें पता लगता है लिमिटिंग रिसोर्सेज से, यानी कि प्रतिबंधक संसाधन, ऐसे रिसोर्सेज, ऐसे संसाधन जो कि हमें पता है एक समय आने पे खत्म हो जाएंगे, उनसे हमें पता लगता है अरे यार पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा बढ़ गई, जो ये संसाधन हमारे खत्म होते जा रहे हैं, है ना। जैसे कि पानी है, पानी कहते हैं आने वाले समय में बहुत दिक्कत होने वाली है, ठीक है। अब बोल तो देते हैं पानी तो बहुत है, लेकिन पीने लायक पानी की कमी पड़ जाएगी आने वाले टाइम में। क्यों? क्योंकि वो एक लिमिटिंग रिसोर्स है और पॉपुलेशन दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, ठीक है। इसी के साथ याद आया, मैंने आपको करवाया था एसे ऑफ पॉपुलेशन किसने दिया था? थॉमस रॉबर्ट माल्थस ने दिया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है which one of the following statement is correct. क्या बोल रहा है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो ये बोल रहा है पहले में ग्लाइकोलाइसिस और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन साइटोप्लाज्म में होती है। देखो सीधी सी बात है, इसने दो चीजों की बात की है, ग्लाइकोलाइसिस की और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन की। तो पहले मैं आपको आंसर दे देती हूँ। ग्लाइकोलाइसिस कहाँ होती है? ग्लाइकोलाइसिस होती है साइटोप्लाज्म में। कहाँ होती है? साइटोप्लाज्म में। और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन होती है माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में। आंतरिक मेम्ब्रेन होती है ना, माइटोकॉन्ड्रिया की दो झिल्लियां होती है। देखो तो अंदर वाली झिल्ली जो होती है ना, जो क्रिस्टे के तौर पे रहती है, इस झिल्ली में होती है क्या? ग्लाइकोलाइसिस की ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। ठीक है, तो अब ऑप्शन ढूंढ लो। पहला तो कह रहा है दोनों ही साइटोप्लाज्म, गलत हो गया। दूसरे में कह रहा है कि ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन न्यूक्लियस में, गलत हो गया। ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में, ऑक्सीडेटिव आउटर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन, गलत हो गया। ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में, oxidative phosphorylation inner mitochondrial matrix, बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन फोर। ठीक है, चलिए इसका हिंदी में भी देख लेते हैं। ऑप्शन फोर, ग्लाइकोलाइसिस साइटोप्लाज्म में होता है, जबकि ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन आंतरिक माइटोकॉन्ड्रिया गर्भाशय में होता है। इसका मतलब समझ रहे हो, ये माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी झिल्ली है, अंदरी झिल्ली ना कुछ इस प्रकार से रहती है। ठीक है, ये तो नाइन्थ क्लास में पढ़ते थे, इसको बोलते हैं क्रिस्टे। यहीं पर इस क्रिस्टे के पास ही और अंदर होता है जो लिक्विड, उसे मैट्रिक्स बोलते हैं। तो इस क्रिस्टे के पास यहाँ पर ही ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन होती है, जबकि जो ग्लाइकोलाइसिस है वो साइटोप्लाज्म में हो जाती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following is a terminator codon. निम्नलिखित में से कौन समापक कोडोन है? देखो तीन समापक कोडोन होते हैं हमारे पास Biology में। कौन कौन से? एक होता है यूएजी, यानी कि ये कहीं पर भी लग जाएंगे ना डीएनए में, तो वहीं पर जो कॉपिंग होती है वो बंद हो जाती है। यूएए और यूजीए, ये तीन है। अब इन तीनों में से जो ऑप्शन में दिखे उसे हमेशा टिक कर देना। यूएजी आपको मिल रहा है, आंसर आ गया ए। अगर यूएजी ना होता तो यूएए होता, वो भी ना होता तो यूजीए होता। इन तीनों के अलावा कोई स्टॉपिंग कोडोन नहीं है। इन तीनों को रट लो, ठीक है। इससे क्वेश्चन बहुत बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, acid hydrolase are packed in the. Acid hydrolase कहाँ पर पैक किए जाते हैं? तो देखो एसिड हाइड्रोलेज का काम क्या होता है? पाचन का काम होता है। ठीक है, किसका काम होता है? पाचन का काम होता है, या फिर किसी को मारने का काम होता है। और मारने का काम कहाँ पर किया जाता है? तो मारने का काम होता है लाइसोसोम के अंदर। कहाँ पर होता है? लाइसोसोम के अंदर। लाइसोसोम को हमारी आत्मघाती थैली कहते हैं। ठीक है, कोशिका की आत्मघाती थैली यानी सुसाइडल बैग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सुसाइडल बैग। क्योंकि ये क्या करता है, मान लीजिए कोई कोशिका गलत काम करती है तो ये कोशिका को ही मार देता है, यानी कि खुद की आत्महत्या खुद ही कर ली। तो ये क्या होता है? लाइसोसोम। और क्यों मार देता है? क्योंकि इसके पास हाइड्रोलेज एसिडिक हो, एसिड होते हैं जो कि बहुत ज्यादा हानिकारक होते हैं। बढ़ते हैं आगे 92 नंबर क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है vitamin B twelve deficiency cause. Vitamin B बारह की कमी के कारण क्या होता है? तो जब जब बॉडी में विटामिन बी बारह, बी बारह का नाम क्या होता है? साइनोकोबाल्मिन बोलते हैं इसका साइंटिफिक नेम।
ठीक है, अब ये क्वेश्चन क्या है, देखो क्वेश्चन ये कह रहा है कि विटामिन बी बारह की कमी से क्या हो जाता है, तो पर्नीशियस एनीमिया हो जाता है। पर्नीशियस एनीमिया मतलब आ, देखो आ, आपने सुना होगा कि उम्र से पहले बाल सफेद हो जाना, ठीक है, वो पर्नीशियस अनीमिया में ही होता है। तो पर्नीशियस अनीमिया कब होता है, जब बी बारह की कमी हो जाए। कैसे ठीक होगा, तो दही खाओ, पनीर खाओ, दूध से बने चीजें खाओ, ठीक है। पेलेग्रा जो होता है वो विटामिन सी की कमी से होता है, बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है। जेरोप्थेल्मिया, यानी जेरोप्थेल्मिया क्या होता है भाई, अश्रु शुष्क की बीमारी, यानी कि इंसान रोना चाहता है ना, इसको रोना नहीं आता, ये होता है विटामिन ए की कमी से। तो ए बी सी की कमी से ये तीन हो गए, और pernicious anaemia properly B twelve की कमी से होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Polytene chromosome are found in. Polytene chromosome किसमें मिलते हैं? पॉलीटीन क्रोमोसोम मिलते हैं ड्रोसोफिला या फिर डिप्टेरन लार्वा, ठीक है, एक ही बात है, उस, उसकी लारीय ग्रंथि में, डिप्टे, डिप, डिप्टेरन लार्वा के लार ग्रंथि में, ठीक है, यहाँ पे लाल लिखा हुआ है, लार ग्रंथि आएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Formation of spermatozoa from spermatid. Spermatid से जब स्पर्मेटोजोआ बनते हैं यानी स्पर्म बनते हैं, उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस, यानी स्पर्म की जनरेशन, शुक्राणु की उत्पत्ति। तो स्पर्मेटोजेनेसिस इसका आंसर चला जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, the pyramid of biomass is inverted in, उल्टा किसमें होता है? तो याद रखिएगा बायोमास का पिरामिड इन्वर्टेड होता है एक्वेटिक इकोसिस्टम में, यानी पानी से जुड़े इकोसिस्टम में। पानी से जुड़ा क्या है इसमें, देखो फॉरेस्ट तो पानी से जुड़ा नहीं होता, टुंड्रा भी नहीं होता, ग्रासलैंड भी नहीं होता, आंसर चला गया फ्रेश वाटर। एक्चुअली होता क्या है देखो, इन्वर्टेड का मतलब पानी में छोटी छोटी मछलियां तो होती है बहुत ज्यादा, ठीक है, छोटी छोटी मछलियां क्या होती है बहुत ज्यादा। एक मिनट ऐसे देखते हैं, बायोमास बोला है ना, देखो ब्लू व्हेल है जैसे, कम होती है लेकिन भारी होती है, ठीक है, छोटी छोटी मछलियां थोड़ा कम वेट, उससे कम छोटी मछलियां कम वेट, उससे थोड़ी कम मछलियां, छोटी मछलियां कम वेट। इस तरीके से जैसे जैसे हम पानी में देखते हैं ना बड़े से छोटे जानवर की तरफ, तो हम देखते हैं कि भाई भले ही छोटे को बड़ा खा रहा है, बड़े को उससे बड़ा खा रहा है, बड़े को उससे और बड़ा खा रहा है, लेकिन सबसे भारी ऊपर वाला ही होता है बायोमास की मात्रा में। तो ये क्या हो गया, इन्वर्टेड। दो ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, देखो एक तो पूछा जाएगा कि आ, आपसे पूछा जाएगा अपराइट, एक तो आपसे पूछा जाएगा सीधा किसका होता है। जब भी पूछ लिया जाए ना पिरामिड सीधा किसका होता है, तो सीधे सीधे बिना कुछ सोचे ऊर्जा का लगा देना, एनर्जी का। और अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि बायोमास का पिरामिड उलट किसका होता है, तो पानी से रिलेटेड जो ऑप्शन में डिले दिखे, तो मीठा जल परिस्थितिकी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which one of the following interaction will not promote coevolution. मतलब क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन पारस्परिक क्रिया सह विकास को बढ़ावा नहीं देता। सह विकास, देखो म्यूचुअलिज्म मतलब होता है एक दूसरे की मदद करके जीना, तो ये तो एक दूसरे को मदद कर रहा है तो सह विकास हुआ, बिल्कुल हुआ, ये तो ठीक है, ये आंसर नहीं हो सकता। पैरासिटिज्म में क्या होता है, एक दूसरे के ऊपर रहता है और ग्रो करता है और दूसरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी ग्रो तो दोनों ही करेंगे, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। इसने तो नोट पूछा है ना, तो ये दोनों तो सही हो गए। इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन, देखो अब दो जने कंपटीशन कर रहे हैं तो एक से बेहतर बढ़ने बनने की कोशिश करेंगे तो दोनों ही जिएंगे, तो ये भी नहीं हो सकता। कमेंसलिज्म में क्या होता है, एक मर जाता है एक जिंदा रहता है, तो आंसर आ गया डी कमेंसलिज्म। इसके अंदर कोई कोई इवोल्यूशन नहीं होता, मतलब इकट्ठे नहीं ग्रो करते, घुल मिल के नहीं रहते लोग। तो आंसर क्या गया, कमेंसलिज्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Watson and Crick DNA structure is also referred to as. Watson Crick के डीएनए की संरचना को क्या कहा जाता है? तो बी आकार, बी फॉर्म भी कह देते हैं इसे, ठीक है, और इसे डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं? डबल हेलिक्स भी कह देते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following act as electron donor to electron transport chain in mitochondria. Electron donor का कार्य कौन करता है माइटोकॉन्ड्रिया की ईटीएस में, ईटीसी में? तो एनएडीएच करता है। कौन करता है? NADH। Estradiol is synthesised mainly by, estradiol कौन बनाती है? फीमेल की ओवरीज बनाती है, फीमेल की अंडाशय बनाती है, लेकिन अंडाशय की कौन सी कोशिका? ग्रेनुलोसा कोशिका, प्रेगनेंसी के टाइम पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन हमारा आ गया, bilirubin and biliverdin are derived from. Bilirubin और बिलवर्डिन किससे बनता है? वैसे तो आपको याद रखना है ये फैट से बनता है, लेकिन फैट ऑप्शन में नहीं है तो हीमोग्लोबिन आंसर टिक कर दो, ठीक है। हीमोग्लोबिन नाम के प्रोटीन से, हीमोग्लोबिन जो हमारा आ, कारक होता है जिससे कि रक्त को लाल रंग मिलता है, इसी से बनता है बिलरुबिन और बिलवर्डिन। और वैसे ये बनता कहाँ पर है? तो ये लीवर में, यकृत में बनता है, ठीक है। एक पीले रंग का होता है, एक हरे रंग का होता है, क्लियर है। तो इसी के साथ आज की क्लास हम यहीं पे खत्म करेंगे, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। आई होप आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी, यूजफुल लगी होगी। पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। और पीडीएफ के लिए कहाँ जाएंगे? Telegram पे। डाउट के लिए या तो यहीं पर लिखेंगे कमेंट में, या फिर आप INSTAGRAM पे जा सकते हैं। और इसी तरीके से पढ़ते रहने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Take care, thank you, bye bye.